नमस्कार दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वाकत है दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बहुत ही छोटा बहुत ही यूजफुल वीडियो लेक्ट आये हूं तो मेरा वीडियो प्लीज पूरा देखेगा और इस वीडियो में जो इ उसमें इसके बारे में पूरी तरकी से इंफॉर्मिशन दोंगा यहां पर सिर्फ आप एक छोटी सी ट्रिक बता रहा हूं जो कि DSLR में जातार लोगों को नहीं मालूम होती है तो यहां पर जब लोग फोटोग्राफिक करते हैं तो किसी मोड में हमको फ्लेश की ज़रूरत ह होती है तो ऑगर ऐम अटो मोड में जैसे हम यह हमारा और है हम इस आतों मोड का में फोटोग्राफिक करते हैं तो खाल फ्लेश को और हमारा समय कभी कभी ऑन होता रहा Dw Music की ज़रूरत होती है उसके वागा प्रता फैक्ष की बढ़ना पर्ता हूं जयाता है first लिए फोटों चीजों से चुटकार पाने के लिए आपको बहुत यह अच्छी ट्रिक बताने वाला हूं कि हमको मैनुवल क्लाइस कर सकते हैं द्येसलर में तो ड्येसलर में मैनुवल प्लैस अगर आप कौन करना है तो दोस्तों यहां पर आप आप आके देखेंगे कि यहां पर आप देखि जैसे है आप इस बटन को प्रेस करते हैं तो आपका फ्लेश यू है ओन हो जाएगा दो इस तो आप रिकार नहीं है तो इस वहां पर बंद कर दीजेगा लेकिन फ्लेश को कभी भी जब आपको जो लेथ हाथ से खीच के ओपन करने की प्रेस्स ना कीजिए क्योंकि अगर इसक चोटा से वीडियो और आपको पसंद आयो तो मेरा चैनल को सब्क्राइब कर लीजिएगा लाइक कर दीजिएगा कमेंट कर दीजिएगा दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और फ्लेश से जुड़े आगे आने वाले वीडियो में आपको का कैसे यूज़ करना है फ्लेश के काफी जारी ऑप्चन हैं इंफॉर्मेशन डिस्प्ले में भी है और फ्लेश के काफी मोड से जो आपको मैं यूज़ करना बताऊंगा तोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद